हाल ही में ऋषि सुनक के ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बनने के बाद भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने उन्हें बधाई दी. ऋषि सुनक से एक ही दिन पहले Xi jinping भी तीसरी बार चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव चुने गए थे, लेकिन PM Modi ने Xi jinping को बधाई नहीं दी. हालांकि जब Xi jinping दूसरी बार राष्ट्रपति बने थे तब PM Modi ने उन्हें बधाई दी थी, लेकिन इस बार कुछ ना कहकर PM Modi ने जिनपिंग से बहुत कुछ कह दिया है. PM Modi की खामोशी ये दिखाने के लिए काफी है कि भारत और चीन के बीच अभी स्थितियां सामान्य नहीं हुई हैं. भारत ने चीन के खिलाफ कड़ा रुख अपना रखा है. पिछले लगभग 2 सालों से चीन भारत को उकसा रहा है, भारत के खिलाफ अपनी आक्रामकता बढ़ा रहा है. चीन ने Xi jinping के तीसरी बार राष्ट्रपति चुने जाने से पहले भले ही एलएसी से अपने सैनिकों को पीछे करने का दिखावा किया हो, लेकिन राष्ट्रपति चुने जाने के बाद जिनपिंग ने अपना असली चेहरा दिखा दिया. जिनपिंग अब और भी ज्यादा आक्रामक दिख रहे हैं. भारत ने बातचीत के जरिए दोनों देशों के बीच विवाद को सुलझाने की कई बार कोशिश की, लेकिन चीन ने हर बार भारत को धोखा दिया. ऐसी स्थिति में PM Modi ने Xi jinping को बधाई ना देकर यह बता दिया है कि भारत अब अपनी तरफ से कोई पहल नहीं करेगा. भारत हर स्थिति का मजबूती से मुकाबला करने के लिए तैयार है. PM Modi का चीनी राष्ट्रपति को बधाई ना देना अब चीन में चर्चा का विषय बनता जा रहा है. न्यूज रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन के कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि PM Modi की चुप्पी ने खतरनाक संदेश दिया है. इन लोगों ने कहा कि ये आने वाले दिनों में दोनों देशों के बीच विवादों और टकराव को उजागर करता है. मजे की बात देखिए कि ये चीनी एक्सपर्ट तब खामोश हो जाते हैं जब चीन बार बार एलएसी पर घुसपैठ की कोशिशें करता है. ये चीनी एक्सपर्ट्स ये भी भूल जाते हैं कि असल में विवाद और टकराव की वजह चीन ही है. बहरहाल भारत अब चीन के प्रति अपने रुख में कोई नरमी दिखाना नहीं चाहता है. चीन के प्रति भारत के कड़े रुख का नजारा दुनिया ने समरकंद में हुई एससीओ बैठक में ही देख लिया था, जब प्रधानमंत्री Narendra Modi चीनी राष्ट्रपति Xi jinping के साथ एक ग्रुप फोटो में दिखाई दिए. Xi jinping के इतने करीब होने के बावजूद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ना तो हाथ मिलाया और ना ही जिनपिंग की मौजूदगी का ऐसा नोटिस लिया जो सार्वजनिक तौर पर जाहिर होता हो.